हलो फ्रेंड्स कैसे हो आप सब मैं जानती हूँ कि आपको मेरी एक रेसिपी दिखाने वाली हूँ वो ज़रूर पसंद आएगी ये देखिए हम सुखी रोटी या नहीं पुरानी रोटी है या चपाती या पोली बोलते है उसकी रेसिपी बनाने वाले है ये देखिए मैंने टुकड़े कर लिये है आप मंचहे आकार में इसके टुकड़े कर सकते हो ये इसको सुखा के भी आप इसका स्नैक्स बना सकते हो नहीं तो डायरेक्ली भी ये रोटी आप यूज कर सकते हो तो इसके लिए हमें तेल लगेगा तो हमने बरतन में तेल लिया है इसको मिडियम आज पे गरम कर लिया है अभी ये पीसेज में इसमें डालूंगे ये देखिए कुछी सेकेंज में ये तयार हो जाएंगे क्योंकि ये रोटी पहले सी हुई पकी हुई होती है तो जादा तलने की हमें ज़रूरत नहीं और तुरंत इसको कुछी सेकेंज में हम पलट देंगे ये देखिए पलटने के बाद हम उसको थोड़ा सा रेडिश होने के बाद निकाल सकते है ये देखिए मैं आभी कुछ और पीसेज तल के दिखाऊंगे आपको इसमें तेल जादा लगता है पर आप इसको अब आद में टीशू पेपर में रखके इसको ड्राय कर सकते हो ये ये दिख्ये में और पीसेज डाले है इसमें इस रेसीपी में हम रूटी बनाते हुए नमक डालते ही है इसलिए इसका स्वात और बी खुलके आता है इन दिखाऊंगे तल लियं है ने पीसेज आप दी value आप इसको तील से निकाल सकते हो यो ये मेरी रेसीपी आपको अच् के साथ शेर भी कीजिए क्योंकि sharing is caring और मेरे इस channel को please subscribe भी कीजिए यह मैं आपको नही नही रेशिपी देखा हूँगी यह देखिए अपने यह रोटी कुरकुरी रोटी बन के तयार हो चुकी है यह देखिए इसके आपको आवाज भी आएगी मैं इसको तोड़के दिखाद यह आप चाय के साथ भी खा सकते हो यह आप टिफिन में भी लेके जा सकते हो और बाहर का तला हुआ खाने से अच्छा यह अपने बच्चों को भी दे सकते हो और बहुत ही कुरकुरी बनती है यह रोटी आपको यह करने के बाद ज़रूर पसंद आएगी एक बार करके तो देखिए यह रही मेरी कुरकुरी रोटी चलो फ्रेंड्स मैं आपको एक नई चीज दिखाती हूँ जिसका नाम है किचन टॉल्स और किचन टिशू रोल यह बांबू से बना हुआ है यह वेरी गूड एपसॉर्बंट है यह क्लीनिंग के लिए या फूड र यह बांबू से बना हुआ है और यह बायो डिग्रेडेबल है और इको फ्रेंडली भी है यह आपको पर्चेस करना होगा तो इसका डिस्क्रिप्शन में मैंने इसकी लिंक दी है तो उससे आप पर्चेस कर सकते हो तो यह बहुत ही मनी सेविंग प्रोड़क्ट है तो आप इसको जरूर लीजिए और मुझे इसका रिजल्ट बताईए और मेरे चैनल को लाइक, शेर, सब्सक्राइब दीजिए तैंक यू